Namaskar Doston, Vasundhara Raje, Shivraj Singh Chauhan और Raman सिंह के लिए एक बहुत बुरी खबर है। भारतीय जनता पार्टी के इन तीनों सीनियर पूर्व मुख्यमंत्रियों का एक बार फिर से सीएम की कुर्सी पर बैठने का सपना चकनाचूर हो गया है। असल में दोस्तों, अब राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी किसी नए चेहरे पर दांव खेलने की तैयारी में है। विधानसभा चुनाव में बीजेपी की शानदार जीत हुई है और पार्टी 2024 आम चुनाव में यही मोमेंट जारी रखना चाहती है, इसीलिए इस बार नए चेहरों को चमकाने की प्लानिंग चल रही है। हालांकि शीर्ष नेतृत्व अभी तक तीनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों के नाम पर कोई अंतिम फैसला नहीं दे रहा है, लेकिन पार्टी के सूत्रों की माने तो बीजेपी तीनों ही राज्यों में मुख्यमंत्री पद के लिए अब नए चेहरों को चुन सकती है। Shivraj सिंह चौहान, राजे और Raman के लिए भले ही आगे के रास्ते थोड़ा सा दुख देने वाले हों, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इन नामों का चयन 2024 के लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए ही करेगी, ताकि पार्टी को कोई नुकसान न झेलना पड़े। दोस्तों, 2014 से ही मोदी शाह की जोड़ी ने बार-बार चौंकाया है, हम सभी को चौंकाया है। इस बार भी प्रधानमंत्री narendra modi और गृह मंत्री अमित शाह की जोड़ी ये सरप्राइज प्लान कर रही है, वो भी अपनी ही पार्टी के लिए। दोस्तों, मोदी शाह की जोड़ी अपने किसी भी प्लानिंग की भनक मीडिया को नहीं लगने देती है, आप जानते ही हैं। फिर चाहे वो Uttar Pradesh में योगी आदित्यनाथ को सीएम बनाने का फैसला रहा हो या फिर उत्तराखंड में मुख्यमंत्री बदलने का, गुजरात में सीएम बदला तो भी सस्पेंस क्रिएट किया गया था। इस बार भी तीनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों के नाम को लेकर नतीजे आने के बाद से यही चल रहा है, सस्पेंस बना हुआ है। अब प्रधानमंत्री narendra modi के आवास पर करीब साढ़े चार घंटे की एक बैठक हुई है। यहाँ ये बात निकलकर सामने आई है कि तीनों राज्यों में मजबूत दावेदारों पर ही विचार किया जा रहा है। बैठक में प्रधानमंत्री, गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी प्रमुख जेपी नड्डा शामिल हुए थे। इस बैठक से पहले राज्य के नेताओं के बारे में फीडबैक इकट्ठा करने के लिए इन राज्यों के भाजपा प्रभारियों के साथ-साथ शाह और नड्डा ने अलग-अलग बैठकें की थी। भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व जल्द ही तीनों राज्यों के लिए सुपरवाइजर्स की नियुक्ति भी करने वाला है। ये सुपरवाइजर्स दोस्तों तीनों राज्यों में विधानसभा में अपने नेताओं का चुनाव करने के लिए नए चुने हुए विधायकों की बैठकों की निगरानी करेंगे। ये लोग विधायकों से मिलेंगे, उनका मूड भापेंगे और फिर विधायक दल के नेताओं को चुनाव करेंगे और उसी के आधार पर दोस्तों हर राज्य के मुख्यमंत्री भी चुने जाएंगे, जिसकी छवि 2024 की राह में किसी भी तरीके का कोई रोड़ा भारतीय जनता पार्टी के लिए ना अटका सके। रिपोर्ट्स के अनुसार इसके लिए चार पॉइंट्स का फॉर्मूला तैयार किया गया है। ये चारों पॉइंट्स दोस्तों आपको समझ लेने चाहिए। पहला पॉइंट है बेदाग और विवादों से दूर रहने वाले चेहरे, दूसरा सीएम फेस का यूटिलिटी फैक्टर, तीसरा चमक धमक में फंसने के बजाय काम पर फोकस, और चौथा गुटबाजी के बजाय संगठन को मजबूत करने वाले। ऐसे में दोस्तों जो चेहरे मुख्यमंत्री पद के लिए चुने जाएंगे उनके कई तरह के सियासी मायने भी होंगे। अब देखना होगा कि आखिर ये तीन नए सीएम फेस कौन होते हैं। फिलहाल इतना तो साफ है कि Vasundhara Raje, Shivraj सिंह चौहान और रमन सिंह को सीएम की कुर्सी का मोह अब छोड़ देना चाहिए। इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।